आप देख रहे हैं बीबिसी लाइफ देश और दुनिया की खबर राजिसासन के निर्देश पर एक बार फिर से हर जिले में ब्लोक में और चोक चोरहों पर लर्लिंग लाइसेंस बनवाने के सिविर कायोजन किया जा रहा है इसके लिए परिवहन विबाग मतलब RTO को जवाबदारी दी गई है RTO विबाग के अपसर ने बताया कि राजिसासन के पहल पर आवर लर्निंग लाइसेंस बनाया जा रहा है इसमें आमजनों से अपिल भी की जा रही है कि इस सिविर का लाव उठाया जाए और गाड़ी का लाइसेंस जरूर बनवाले चुकि आज भी ऐसे कई लोग है जो बिना ड्राइविंग लाइसेंस के बाहन चलाते हैं ऐसे लोगों को चिननांकित करके लाइसेंस बनवाया जाएगा और बिना लाइसेंस के बाहन चलाने वालों पर कारवाही भी की जाएगी आर्टियो अफसर ने यह भी कहा कि ज़्यादा तर लोग आर्टियो आकर लाइसेंस इसलिए नहीं बनवा पाते हैं क्योंकि भीड रहती है या फिर दलालों के माध्यम से ज़्यादा पैसा लग जाता है इसी वज़े से सिविर लगाकर आमजनों को यह सुविदा दी जा रही है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग लाइसेंस बनवा सकें और लाइसेंस के लिए इतलब एक अभियान के तौर में इतने आवेदव हो सकते हों कि लाइसेंस मनाकर देगा सर यह प्रकिया तो पहले भी ज़्यादी थे लिए अचानक वह भी लोग थोगे फिर अचानक क्या रिज़न के लिए समय समय पर साशन से नेदेश प्राप्त होते रहते हैं और आपको यह भी जात होगा कि जो सड़क सुरक्षा के लिए जो हमारे समय समय पर सीविर लगते हैं इसमें भी लाइसेंस के लिए लग से जाता है पुलिस और परिवान विभाग के दोनों के तालमें से भी सीविर गायोजन किया जाता है और ज्यादा से ज्यादा एद्गराजियों को लिए जाता है जाता है जाता है जाता है अब यह अभी यह अभ्यान हम सुझना प्रसारित करेंगे ताकि अधिक से अधिक लोग इसका लाव लेकर है क्या नुमान लगाएंगी कब से सीविर गायोजन किया जा सकता है जहां ज्यादा लोग आएंगे तो हम उन जगह पे सीविर कायोजन करने की प्रामी करता है खबरों में आप तक लिए बस सतना भी मिलते हैं फिर ऐसी ही किसी बड़ी खबर के साथ तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहे बीबीसी लाइफ